हूँ भाई आर्जव जैन गोधा जयपुर को।
ओम नमः सिद्धेभ्य। सम्मान्य मंच एवं सभा में उपस्थित सभी साधर्मी भाई बहनों को मेरा सादर जय जिनेन्द्र। आज की प्रवर्तमान गोष्ठी में मेरा प्रतिपाद्य केंद्र बिंदु है चरणानुयोग सूचक चूलिका में शुभोपयोग का स्वरूप। अब यह विषय जो है ये प्रवचन सार के चरणानुयोग सूचक चूलिका के शुभोपयोग प्रज्ञापन अधिकार से लिया गया है। 245वीं गाथा में जो 245 से 270 गाथा तक है, तो 245वीं गाथा के अंदर प्रारंभ करते ही लिखते हैं कि शुद्धोपयोगी श्रमण है, शुभोपयोगी भी श्रमण। तो शुद्धोपयोगी जो है वे तो श्रमण है, लेकिन साथ ही जो शुभोपयोगी है उन्हें भी श्रमण कहकर पुकारा है। अब शुद्धोपयोगी जो है उनकी चर्चा तो पहले करके आ चुके हैं, पहले आप सभी ने सुन भी ली है। शुभोपयोगी, अब शुभोपयोगी क्या है, तो शुभोपयोगी की भी चर्चा जो है वो पहले आ चुकी है, मतलब शुभोपयोगी का जो स्वरूप है उसकी चर्चा पहले आ चुकी है। तो फिर ये जो अधिकार है, ये शुभोपयोग प्रज्ञापन अधिकार, ये विशेष ये क्यों लिखा गया? तो आचार्य देव ने यह अधिकार इसलिए लिखा है क्योंकि उनको शंका थी कि भाई मैंने शुभोपयोग का स्वरूप तो बता दिया है, लेकिन उसके बावजूद कोई इसमें छल ग्रहण ना कर ले। तो इन शॉर्ट हमें सतर्क करने के लिए आचार्य देव ने यह अधिकार लिखा है। तो प्रारंभ करते ही शुभोपयोगी की जो प्रवृत्तियां हैं उनका वर्णन करते हुए 250वीं गाथा के अंदर हमें सतर्क करते हुए सीधे कहते हैं कि यदि कोई व्यक्ति, यदि कोई इन्हीं वैयावृत्ति आदि प्रवृत्तियों के अंदर लगा रहता है तो उस व्यक्ति के राग की मुख्यता जानना, और ऐसा व्यक्ति जो वैयावृत्ति आदि क्रियाओं के अंदर ही लगा रहे और क्या कहते हैं छह काय के जीवों के जीवों की विराधना करे, वह श्रमण नहीं, वह गृहस्थ है। उसको गृहस्थ कहकर पुकारा है। क्यों? क्योंकि छह काय के जीवों की विराधना सहित जो वैयावृत्ति है ये श्रावकों का धर्म है, श्रमणों का धर्म नहीं। तो अब सहज ही मन में एक प्रश्न उत्पन्न होता है, तो क्या मुनिराजों के वैयावृत्ति नहीं है? मुनिराजों के वैयावृत्ति है या नहीं है? और यदि है तो कैसे है? तो उसका उत्तर देते हुए आचार्य देव आगामी गाथाओं के अंदर लिखते हैं कि यदि मुनिराज निरपेक्ष भाव से कि जो किसी रोगी को, भूखे को, प्यासे को, श्रम से आक्रांत श्रमण को देखकर यथा योग्य अपनी शक्ति अनुसार वैयावृत्ति करें तो वह गलत नहीं है। और साथ ही वह यह भी लिखते हैं कि कोई रोगी हो, वृद्ध हो, बालक हो, इनकी सेवा के निमित्त से, इनकी सेवा के लिए यदि वह लौकिक जनों से भी बातचीत आदि करते हैं तो उसे भी निंदित नहीं कहा गया है। अब यहां पर निंदित शब्द का प्रयोग किया आचार्य ने, तो निंदित नहीं है इसका मतलब यह नहीं कि प्रशंसनीय है, निंदित नहीं है और प्रशंसनीय भी नहीं है। फिर आगे क्रम से 254वीं गाथा के अंदर वे स्पष्ट रूप से यह बात लिखते हैं कि जो ये वैयावृत्ति रूप आदि जो चर्या है ये श्रमणों के तो गौण रूप से और श्रावकों के अर्थात गृहस्थों के मुख्य रूप से होनी ही चाहिए। अब उन्होंने कह दिया होनी चाहिए, लेकिन आगे वापस 255 से 257वीं तीन गाथाओं के अंदर सतर्क करते हुए लिखते हैं कि यदि श्रमण इन्हीं शुभ भावों रूप प्रवृत्तियों के अंदर अगर लगा रहेगा तो उसको विपरीत फल की प्राप्ति होगी।
अब यदि कोई व्यक्ति पुण्य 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 इसी के पीछे भागता रहे और परमार्थ को ना जाने, मेन चीज क्या है, परमार्थ को जानना आवश्यक है। अब अगर वह परमार्थ को नहीं जाने तो उसको कुमनुष्य और कुदेव रूपी फल की प्राप्ति होगी। योग सार की सत्रहवीं गाथा के अंदर भी इसी प्रकार का भाव प्रस्तुत किया है। निज आत्मा जाने नहीं अर पुण्य ही करता रहे, तो सिद्ध पद पावे नहीं संसार में फिरता रहे। इसी प्रकार सतर्क करते हुए आगे कहा कि मुनिराज को तो ऐसा होना चाहिए जिनका राग रुक गया, जिनका पाप रुक गया हो, जो समतावान हो, जो समभाववान हो, जो अपने गुणों का नित्य चिंतन करते हो, रमण करते हो, मनन करते हो, अपने गुणों में ही लीन रहते हो, वे ही वास्तव में सुमार्ग के भागी हैं, वे ही सच्चे फल की प्राप्ति होती है। इन शॉर्ट मुनिराज आचार्य देव ऐसा कहना चाह रहे हैं कि अशुभ उपयोग से रहित हो, फिर चाहे शुद्धोपयोगी हो चाहे शुभोपयोगी हो, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, और उन्हीं के प्रति भक्तिवान होने से प्रशस्त पुण्य की प्राप्ति होती है। अब सहज ही मन में वापस एक प्रश्न उत्पन्न होता है कि भाई किनकी भक्ति करें, किन्हें नमस्कार करें, आखिर मुनिराज है कैसे, उनका स्वरूप कैसा है? तो सर्वप्रथम हम किसी के भावलिंग का तो निर्णय कर नहीं सकते हैं, है ना, किसी के भी भावलिंग का तो निर्णय हमसे किया नहीं जा सकता है। तो अब क्या कि भाई आ, यदि आपको सामने से आते मुनिराज अट्ठाईस मूल गुणों का निरतिचार रूप से पालन करते दिख रहे हैं, तो आप उनका यथा योग्य सत्कार करें, उनका वंदन करें, उनको नमन करें और उनको उचित आसन प्रदान करें। इसी प्रकार का भाव दो सौ इकसठ से दो सौ तिरसठवीं गाथा के अंदर बताया गया है। और इसी प्रकरण को आचार्य अमृतचंद्र देव ने जो पुरुषार्थ सिद्धि उपाय नामक ग्रंथ है उसी उसके दान के प्रकरण के अंदर उठाया और पंडित टोडरमल जी ने टीका के अंदर इसी प्रश्न का उत्तर देते हुए इसी प्रकार के भाव को वहां पर प्रस्तुत किया है। वास्तव में श्रमण कैसे होने चाहिए? श्रमण तो जो जिन सूत्रों के मर्मज्ञ हों, जो संयम, ज्ञान, ध्यान, तप इनसे समृद्ध हों, जो रत्नकर्ण श्रावकाचार के अंदर गाथा श्लोक लिखा, विषया शाव शाति तो निरारंभो परिग्रह ज्ञान ध्यान तपो रक्तः तपस्वी स प्रशस्यते। वास्तव में कौन है श्रमण? जो ज्ञान, ध्यान और तप इनसे लीन है, इनसे युक्त है, वही तपस्वी जो है वह प्रशंसनीय कहे गए हैं। अब इस प्रकार श्रमण का तो स्वरूप बता दिया, लेकिन जैसा कि मैंने प्रारंभ में बताया था, आचार्य को ये टेंशन थी, ये चिंता थी कि कोई व्यक्ति छल ग्रहण ना कर ले। तो श्रमण के स्वरूप के पश्चात अगली पांच गाथाओं के अंदर श्रमणाभास, उनका भी स्वरूप यहां बताते हैं। तो उनका क्या स्वरूप है कि जो सूत्र, संयम, तप आदि इनसे तो संयुक्त है, परंतु परंतु यहां पर बहुत विशेष, बहुत अच्छे शब्दों का प्रयोग किया, परंतु आत्म प्रधान पदार्थों का श्रद्धान नहीं करते हैं, वे श्रमण नहीं हैं। उनको सीधे कह दिया कि वे श्रमण नहीं हैं। साथ ही ऐसे श्रमण जो अन्य श्रमणों को देखकर उनके प्रति द्वेष करते हैं, जो उनका अपवाद करते हैं, ऐसे श्रमण भी श्रमण नहीं कहे गए। साथ ही जो स्वयं गुणहीन होकर गुणवानों से नमस्कार करवाना चाहते हैं, स्वयं गुणवान होकर गुणहीन को नमस्कार करते हैं, उनके लिए क्या कह दिया कि वे चारित्र से भ्रष्ट हो जाते हैं, उन्हें अनंत संसारी कहकर पुकारा है। अब इस प्रकार श्रमण और श्रमणाभास दोनों का स्वरूप बता दिया। अब अंत में आचार्य देव 270वीं गाथा के अंदर संगति की चर्चा करते हैं जान पूछ के। क्यों? क्योंकि हमें उन्होंने स्वरूप तो बता दिया, पर अब संगति किसकी करें तो वो ये भी बता देते हैं कि भाई यदि अगर आपको दुख से दूर होना है, दुख से मुक्त होना है, तो आप अपने से या तो अधिक गुण वाले या फिर समान गुण वाले की संगति करो। अब कोई कहे कि भाई हमें अधिक गुण वाले नहीं मिल रहे हैं, तो उनके लिए कह दिया समान गुण वाले। अब कोई कहे हमें समान गुण वाले भी नहीं मिल रहे हैं, तो उनके लिए मैं अपने अंत में एक बात बोलकर अपना वक्तव्य समाप्त करता हूं कि यदि आपको समान गुण वाले अधिक गुण वाले दोनों ही नहीं मिल रहे हैं, तो ये जो हमारा आत्मा है यही सर्वाधिक गुण वाला है, आप इसी की संगति करें और अल्पकाल में ही मुक्ति और दुख का वर्ण करें। इसी मंगल भावना से अपनी बात।
पे आर्जव गोधा आए, इनके साथ तो एक नाम जुड़ा है, तो उसको निभाना भी इनकी, अ, क्या बोलेंगे, ओवर प्रेशर हो जाता है। लेकिन बहुत बढ़िया बोले, और खास करके अंत में इन्होंने जो बात कही वो मैं साहस के रूप में प्रस्तुत करना चाहता हूं कि गुणाधिक की संगति के लिए उन्होंने कहा जब गुणाधिक नहीं मिले और समगुण वाले नहीं मिले तो फिर कम गुण वाले के साथ क्या व्यवहार करो कि भैया अपनी आत्मा है ना, काहे के लिए यहां वहां घूम रहे हो। तो ये साहस का विषय है।